ओम नमस्षीवाय मित्रो मैं जगदिश के वड़ ग्राम बकावा से सीवम वास्तुकला में आपका स्वागत करता हूँ आज मैं आपको सिवलिंग दिखा रहा हूँ यह सिवलिंग अखंड नर्मदेश्वर सिवलिंग का लाता है अखंड नर्मदेश्वर सिवलिंग का मतलब है यह सिवलिंग और जो जलाधारी है वो जलाधारी एक ही पत्थर में बनाई हुई है यह सिवलिंग और यह जलाधारी दो अलग से नहीं रखी गई है यह सिवलिंग इसमें अलग से नहीं फिट किया गया है ये एक ही पत्थर में सिवलिंग और जलाधारी दोनों बनाई गई है। इसे अकंड नर्मदेश पर सिवलिंग कहते हैं। यह सिवलिंग दो इंच का है और इसकी जलाधारी छेंच की है। यह घर में पुजा करने के लिए सबसे अति उत्तम होता है। इसी साइच की घर में पुजा करते हैं और इसका जो कलर है वह विभूती कलर का है विभूती कलर जो भगवान सिव को अति प्रिय होती है भगवान सिव के भकतों को उनके गणों को यह विभूती प्रिय होती है इसी प्रकार यह सिवलिंग घर में पुजा करने के लिए सबसे उत्तम है अखंड नर्मदेश्वर सिवलिंग ओम नमस्षिवाय